एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस का दिन ईरान के लिए काला दिन था, क्योंकि इसी दिन सीरिया की राजधानी दमिश्क में उसके दूतावास पर एक हवाई हमला हुआ था। इस हमले में ईरानी सेना की कुद्स फोर्स के commander brigadier general Mohammad Reza Zahedi की मौत हो गई थी। उनके साथ उनके deputy general Mohammad Hadi Haji Rahimi की भी मौत हो गई थी। ईरान ने इस हमले का आरोप सीधे तौर पर इसराइल पर लगाया था और इसके बाद तेरह चौदह अप्रैल दो हज़ार चौबीस की आधी रात को ईरान ने इसराइल के ऊपर तीन सौ पचास से ज़्यादा रॉकेट्स, ड्रोन और मिसाइलें फायर कर दी। हालांकि इनमें से अधिकतर हमलों को इसराइल और अमेरिका की अगुवाई में सहयोगी देशों ने नाकाम कर दिया था। लेकिन इसके बाद इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को ईरान की राजधानी तेहरान में हमास के मुखिया इस्माइल हानिये की हत्या हो गई और ईरान ने इस हमले का आरोप इसराइल पर लगाया और बदला लेने की बात कही थी। हालांकि इसराइल के आसपास समंदर में अमेरिका ने अपने दो जंगी जहाज, एक परमाणु पनडुब्बी और एफ बाईस फाइटर जेट्स का एक बेड़ा तैनात किया हुआ है, जिसके दबाव में ईरान ने अभी तक इसराइल पर कोई हमला नहीं किया था। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि ईरान बेहद ही शातिर तरीके से इसराइल पर हमला करने की तैयारी में लगा हुआ है और इस बार ईरान चाहता है कि उसका ये वार बिल्कुल भी खाली ना जाए। दरअसल पश्चिम की खुफिया एजेंसी ने खुलासा किया है कि ईरान चुपके चुपके एक बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण कर रहा है, जिसकी रेंज सात सौ किलोमीटर तक है। ईरान इस मिसाइल से पूरी तरह से सुनिश्चित करना चाहता है कि इसराइल पर उसका अगला वार खाली ना जाए। खुफिया एजेंसियों की माने तो ईरान ने इसराइल पर एक दूसरा हमला करने की योजना बनाई है और यह हमला हानिये की हत्या का बदला लेने के लिए होगा। खुफिया जानकारी के मुताबिक ईरान इस बार इसराइल पर कई गुना ज्यादा बड़ा हमला करेगा। हालांकि तेरह चौदह अप्रैल को ईरान ने इसराइल पर जो हमला किया था वो इतना सफल नहीं हो पाया था। हाँ, ये ज़रूर है कि ईरान की एक मिसाइल I D F के नेवातिम एयरबेस के पास आकर गिरी थी और ये वही मिसाइल जिसका डिज़ाइन उत्तर कोरिया की एक मिसाइल से कॉपी किया गया था और ईरान में इस मिसाइल को इमाद के नाम से जाना जाता है, जो सहाबाब थ्री मिसाइल का एक वेरिएंट है। इस मिसाइल को लेकर सेंटर फॉर नॉन प्रोलिफरेशन के एनालिस्ट जेम्स मार्टिन का कहना है कि ऐसा माना जाता है कि ईरान ने Israeli F three five one jets के हैंगरों को टारगेट किया था और जहां ये मिसाइल गिरी वहां से इन जेट्स की दूरी करीब एक दशमलव दो किलोमीटर सर्कल एरर थी। हालांकि विशेषज्ञों ने पहले इस मिसाइल को लेकर कहा था कि इसकी सटीकता पाँच सौ मीटर एरर सर्कल तक है, लेकिन जब इजरायली बेस पर यह मिसाइल गिरी तो ये कारगर साबित नहीं हुई थी।
और इस हमले से एक दूसरी बात भी साफ हो गई कि ईरान के इमाद मिसाइल की सटीकता काफी कम थी। जानकारों का कहना है कि इमाद मिसाइल के खराब प्रदर्शन के कई कारण हो सकते हैं। पहला ये कि इसके हमले को विफल करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का इस्तेमाल या जानबूझकर की गई खराबी या फिर मिसाइल की खराब इंजीनियरिंग एक बड़ा कारण हो सकते हैं। और यही वजह है कि अब ईरान एक नई बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण कर रहा है।